यहाँ उपस्थित SENJE POWERS परिवार के सभी सदस्यों को ASHISH SISODIYA की तरफ से बहुत बहुत वंदन, अभिनंदन। इधर दो दिन से कंपनी के लिए बहुत सारी नई उपलब्धियाँ हासिल हुई हैं और अखिलेश जी, ये जो लोग मीटिंग में उपस्थित हैं इनका वीडियो बना लें, क्योंकि हम लोगों ने जब कमिटमेंट किया था तो तीन हज़ार से पैंतीस सौ के बीच में लोग थे और अब चूँकि रिवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन का समय आया है, संख्या जो कम हो रही है, ये हमारे लिए बहुत अच्छा है कि कम से कम बहुत ज़्यादा लोग आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं।
बिल्कुल सर।
इसको रिकॉर्ड कर लें। एक महत्वपूर्ण सूचना और है, क्रिएटिव डायरेक्टर सेंट्रल और स्टेट डायरेक्टर्स की आज मीटिंग बुलाई गई थी, उसमें कुल 180 लोग शामिल हुए थे। उस मीटिंग को कल रिपीट दोबारा 11 बजे बुलाया गया है। जिला कोर कमेटी सदस्यों की बैठक कल शाम 4 बजे होगी जूम ऐप पे, उसका लिंक सर्कुलेट किया जा रहा है। और क्रिएटिव स्टेट और सेंट्रल की बैठक कल पुनः 11 बजे होगी और 11 बजे जो मीटिंग में उपस्थित होंगे सिर्फ और सिर्फ उन्हीं को एक कई सुविधाएँ प्रदान कर की जाएँगी, क्योंकि ये कंफर्म नहीं हो पा रहा कि हमें व्यवस्थाएँ देनी किनको है। एक बार डिसाइड होता है, दोबारा मीटिंग बुलाई जाती है तो लोग नहीं आते हैं। तो कल जो लोग मीटिंग में उपस्थित रहेंगे, अपनी शेयरिंग देंगे, वो उन इक्कीस सुविधाओं के पात्र होंगे। उसके बाद के लोग वो दुनिया के किसी भी समस्या के में हो, उससे कंपनी को कोई मतलब नहीं है, क्योंकि हम डेली ये इंटरव्यू आगे नहीं बढ़ा पाएँगे। अब वादों का समय पूरा हुआ, अब कंपनी को अपने कमिटमेंट के हिसाब से लोगों को व्यवस्थाएँ देने का समय है। तो कृपया आप लोग कोऑपरेट करें। कल 11 बजे और शाम 4 बजे। अखिलेश जी, समझ में आ रहा है?
Yes sir, yes sir.
कल का और आज का दिन हमारी कंपनी के लिए और हमारी कंपनी के सभी आ, साथियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहा। त्रिपुरा की मीडिया ने जो कवरेज हमें दिया, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने, अगर आपके टीवी में चैनल आ रहा है तो खोल के देख लीजिए। कुछ क्लिप्स भेजे भी गए हैं ग्रुप पे, शायद सर्कुलेट लोग अभी न कर पाए हों। और लगभग 12 चैनल प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया के मौजूद थे और <clears throat> बहुत अच्छे, बहुत ही होनहार लोगों के बीच में मीटिंग हुई। ऐसे ऐसे लोग मिले जिनकी अभी हमने नेटवर्किंग में कल्पना नहीं की थी। एक मैडम मिली, वो आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री हैं और हिंदी भाषा बिल्कुल नहीं जान पाती हैं। उसके बावजूद भी उन्होंने छह कोर कमेटी सदस्य अपने टीम में बनाए और खुद मीटिंग का ऑर्गेनाइज किया।
सैकड़ों लोगों को त्रिपुरा में, कुमारगढ़ ज़िले में और धर्मनगर ज़िले में खड़ा करके एक बहुत बड़े मज़बूत फाउंडेशन उन्होंने डेवलप किया और उनके सहयोगी के रूप में एक लड़की थी जो विकलांग थी और इस लेवल के विकलांग थी कि बिना व्हील चेयर के वो चल नहीं सकती थी। उसने भी दो कोर कमेटी सदस्यों को बनाया, जिसमें एक आदमी फाउंडर बोर्ड में भी शामिल हुआ। तो इन दोनों लोगों को कंपनी की ओर से कल दस दस हज़ार रुपए का नगद पुरस्कार दिया गया। वहाँ पाँच फाउंडर्स मनोनीत हुए और पाँचों को कार भी गिफ्ट में दी गई। त्रिपुरा में हम लगभग हर ज़िले में बहुत मज़बूत स्थिति में आ गए हैं। पूर्वोत्तर राज्यों पे कंपनी विशेष फोकस कर रही है। आज हम लोग सिक्किम की राजधानी गंगटोक में उपस्थित हैं और यहाँ मैं समझता हूँ कि तक SENJE POWERS की जितनी भी मीटिंग्स हुई होंगी, उसमें सबसे ज़्यादा हाई प्रोफ़ाइल मीटिंग थी ये। यहाँ भाजपा के कई वरिष्ठ नेता, कबड्डी सिक्किम कबड्डी संघ के चेयरमैन और यूनियन बैंक के वाइस प्रेसिडेंट, जिला पंचायत अध्यक्ष, सीओ सिटी गंगटोक के साथ बहुत सारे गणमान्य नागरिक, जिसमें 40 के ऊपर नर्सेस थी एक मेडिकल कॉलेज की, वो लोग शिरकत किए। और अभी हम लोग प्लान खत्म हुआ है, फूडिंग का कार्यक्रम खत्म, आधे घंटे में, एक घंटे में लगभग 26 नई आईडी लग चुकी है। तो सिक्किम में भी हमारा प्रचार प्रसार काफ़ी तेज़ी से और ये जो कम्युनिटी मिली है हमें, इसको पंद्रह दिन में एक नया प्रोग्राम चाहिए, क्योंकि हम लोगों को आने में लेट हुआ तो लगभग 200 लोग वापस चले गए थे, क्योंकि हम लोगों का कार्यक्रम 11 बजे था और हम लोग शाम को साढ़े छः बजे पहुँचे। फिर भी सैकड़ों लोग इंतज़ार करते मिले और बहुत भव्यता से, शालीनता से उन्होंने जो कंपनी को स्वागत सम्मान दिया है, उसका कंपनी विशेष आभारी है। और कल तक लगभग यहाँ से 20 कोर कमेटी सदस्य, कल प्रातः 10 बजे तक लगभग 20 कोर कमेटी सदस्य यहाँ फाइनल हो जाएँगे। सिक्किम एक बड़ी कम्युनिटी के रूप में <coughs> SENJE POWERS में SENJE पावर स्थापित हो रहा है सिक्किम में। और कल हम लोग नागालैंड में अपना कार्यक्रम रखे हैं। परसों असम में जोरहाट में कार्यक्रम है और असम में ही 27 तारीख को एक कार्यक्रम ढिमरी में भी है। तो पूर्वोत्तर राज्यों में उसके बाद अरुणाचल और मिजोरम में कार्यक्रम लगा है। पूर्वोत्तर राज्यों में कंपनी को जो रिस्पांस मिला है और जो जिस तरीके से लोग निकल के बहुत बड़े लेवल पर सामने आ रहे हैं, हम समझते हैं ये हमारे लिए काफ़ी गौरव की बात है कि इतने बड़े बड़े पदों पर आसीन लोग कंपनी में पूरे परिवार के साथ जुड़ रहे हैं, क्योंकि SENJE POWERS ने ईमानदारी से लोगों के बीच में रहते हुए बिना किसी दंड फंद के, बिना किसी फ्रॉड के लोगों के बीच में जाकर अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है, लोगों के सुख दुख के भागीदार रहे हैं। और मैं एक बात की विशेष बधाई आप सभी को देना चाहता हूँ। आपकी कॉइन्स बुकिंग का कल जो कलेक्शन था वो इक्यासी करोड़ प्लस हो गया, एट्टी वन सी आर प्लस। ये शायद भारत की, विश्व का तो हमारे पास अभी डाटा नहीं है, लेकिन ये भारत की पहली कॉइन कंपनी है जिसने लॉन्चिंग के पंद्रह दिन के अंदर एयर ड्रॉप में हंड्रेड सी आर के आसपास का बिजनेस किया। क्योंकि लगभग हम अगर कंपनी में बिजनेस पंद्रह सत्रह करोड़ का आया है तो लगभग साठ करोड़ का बिजनेस लोग बाहर से परचेज कर रहे हैं, तो हम लगभग दो से तीन दिन में हंड्रेड सी आर क्रॉस कर जाएँगे। क्राउड फंडिंग में भी कंपनी लगभग दो सौ इकतीस करोड़ का कारोबार कर चुकी है और हंड्रेड सी आर ये तो हम लगभग तीन सैकड़े की शतक को पार कर रहे हैं और <clears throat> हमारी कम्युनिटी भी साढ़े सात लाख प्लस हो रही है। कंपनी ने जो स्कीम्स दी हैं कोर कमेटी गठन को लेकर के, उसमें निश्चित ही हम अपने हजारों सदस्यों के साथ दो दो चार चार कोर कमेटी मेंबर्स लेके और चार पांच हजार कमेटियों का गठन करके दस लाख के टारगेट को पूरा करके बाइनेंस पे लिस्टेड होंगे। कंपनी चार बड़े एक्सचेंज पे लिस्टेड हो रही है। अभी लिस्टिंग इसलिए हमने रोक रखा है, प्रॉपर सारी कार्रवाई पूरी है, हमें सिर्फ हरी झंडी देख, दे, देना है, चौबीस घंटे में उन एक्सचेंजों पे वो लिस्टिंग दिखाई देने लगेगी। क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि, क्योंकि आईसीयू में कॉइन के रेट नहीं बढ़ते हैं, टोकन के रेट बढ़ते हैं, तो इसलिए हम इसको रोके हैं कि हमारे जो लोग आईसीयू में कॉइन खरीद रहे हैं वो जब बाद में हम एक्सचेंज पे आएंगे तो ज़्यादा तेजी से हमारी ग्रोथ होगी, क्योंकि एक्सचेंज लिस्टिंग का भी परफॉर्मेंस देखा जाता है, ट्रेडिंग का भी परफॉर्मेंस देखा जाता है। और सबसे बड़ी बात है कि आपकी कौन सी एजेंसी ऐसी है जो आपके कॉइन की ऑडिट कर रही है, ये भी मायने रखता है। तो देश की सबसे बड़ी सिट्रिक जो एजेंसी है उसको ऑडिट के लिए इन्वॉल्व किया गया है। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि 2024 में, 2025 में जब बिटकॉइन की हाल्विंग होगी वो एक अलग विषय होगा, लेकिन पूरे विश्व में सबसे ज्यादा करोड़पति आने वाले अगले साल में सिंजे पावर से बनने वाले हैं। भारत के इतिहास में अब तक, आज़ादी से लेके अब तक इतने ज्यादा करोड़पति किसी कंपनी ने कभी नहीं बनाए होंगे जितने सिंजे पावर बनाने की तैयारी कर रही है। अब लोग, अब हम लोग आते हैं <clears throat> basic चीजों पे। केवाईसी की प्रक्रिया बहुत तेजी से चल रही है और हमारे सभी लोग बड़ा दिलचस्पी से उसको अपडेट कर रहे हैं। हम समझते हैं कि हमारे सभी जिम्मेदार नेटवर्कर्स कंपनी की इस प्रक्रिया को पूरा करेंगे। किसी भी परिस्थिति में किसी की केवाईसी हो।
तारीख से अपना विड्रॉल ओपन कर देगी। और जो लोग हमें लगातार फ़ोन कर रहे हैं कि सर केवाईसी के समय को बढ़ाया जाए, उन्हें मैं बता दूँ, शायद उन्हें तजुर्बा नहीं है, इसलिए जानकारी देना ज़रूरी है। अगर कंपनी ने पहली तारीख से विड्रॉल नहीं किया और लोग विड्रॉल से संतुष्ट नहीं हुई तो SENJE POWERS को आगे बढ़ाना बहुत ही मुश्किल होगा, बहुत ही असंभव होगा। क्योंकि जब लोग पैसा ही नहीं कमा पाएँगे तो कंपनी में जुड़ के करेंगे क्या? लोगों के पेमेंट ब्लॉक हैं, अगर वो नहीं निकाल पाएँगे तो लोग हमारा नेचर या हमारा व्यवहार कब तक देखेंगे? तो आप लोग अगर पंद्रह दिन में केवाईसी नहीं कर पा रहे हैं, केवाईसी ना करें, आप बड़े लोग होंगे, जाके कोई और व्यवस्था देख लें, लेकिन अगर यहाँ आपको केवाईसी करनी है तो इकतीस तारीख के पहले केवाईसी ज़रूर कर लें, ताकि हमें कोई तारीख से विड्रॉल में लग जाए। क्योंकि केवाईसी चलेगी तो विड्रॉल नहीं होगा, विड्रॉल चलेगी तो केवाईसी नहीं होगी। नई आईडी जो लग रही है वो केवाईसी करने के बाद ही लग रही हैं। आप आईडी जब करेंगे तो केवाईसी करने के बाद ही आप पेमेंट कर, वहाँ विड्रॉल कर पाएँगे। ऐसी व्यवस्था की गई तो पुरानी सभी आईडियों पे हमें केवाईसी चाहिए। और जो लोग केवाईसी नहीं कर पाएँगे अपने ईगो में या और बहुत सारे रीजन से, कभी-कभी ये होता है कि आ, हमारा नाम आशीष है और हमने पचास आईडी एबीसी करके लगा दी, तो हम कम से कम कंपनी से मिल के कंपनी एमडी को फ़ोन करके बता सकते हैं सर ये पैसा मेरा है और उस समय चूँकि केवाईसी नहीं थी तो हमने गलत नाम से आईडी लगा दी थी, तो इसको मेरे नाम से इंक्लूड कर दिया जाए। तो हम लोग यहाँ किसी का पैसा मारने के लिए नहीं बैठे हैं, हम जानते हैं पैसा आपका है, मेहनत का है, ईमानदारी का है, ज़िम्मेदारी का है। कभी-कभी ये भी होता है कि हमको किसी ने पैसे दिए कि सर ये मेरे नाम से लगा दीजिए और हमने उसको अपने नाम से लगा दिया, तो ये कंपनी कभी नहीं चाहेगी कि हम किसी के पैसे का नुकसान करें। तो आप कंपनी को वो बात बताएँ और <clears throat> अपना I card दे करके, अपना आधार कार्ड दे करके उसकी भी केवाईसी कराएँ। हम नहीं चाहते हैं कि कोई भी आईडी केवाईसी से वंचित रहे, लेकिन अगर किसी को ये है कि हम बिना केवाईसी के ही काम चला लेंगे तो हमें चूँकि बार बार हम लगातार डेली अपडेशन देते हैं, इकतीस के बाद हमें वो माफ़ करेगा। वो सभी आईडी बैलेंस में ज़ीरो ज़ीरो कर दी जाएँगी, एक्टिवेट रहेंगी, चालू रहेंगी, आप आगे काम करके नए सिरे से केवाईसी करके आप पैसा कमा सकेंगे। लेकिन इकतीस के बाद हम मौका नहीं देंगे। इकतीस के पहले जिसको भी केवाईसी करना है, कहीं कोई दिक्कत आ रही, संपर्क करके उस समस्या को सॉर्ट आउट करा सकता है। किसी का पैसा मारना, किसी की आमदनी को बाधित करना कंपनी का उद्देश्य नहीं है। कंपनी को वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाना है तो सबको साथ लेके, बिना किसी तनाव के, बिना किसी द्वेष के सबको साथ लेके चलना है। परिवार बड़ा है, क्षणिक शिकायतें हो सकती हैं। एक और बहुत आश्चर्यजनक बात हुई, आ, कुछ लीडर्स जो कंपनी विरोधी गतिविधियों में हमेशा रहते हैं और जब परिवार बड़ा होता है तो ये सब चीज़ें होती हैं। दो चार लीडर्स को हमने सस्पेंड कर दिया, पदों से सस्पेंड कर दिया, उनकी आईडी पे भी कार्रवाई की गई, तो उससे उनके डाउन लाइन के लोग बहुत खुश हो गए। ऐसा नेटवर्किंग में हमने पहली बार देखा।
क्या होता है ऑनलाइन के लोग विरोध करते हैं कि सर ये हमारे लीडर्स हैं, सम्मानित हैं और इसको एक मौका दिया जाए। लेकिन डाउन लाइन के लोग जिस तरीके से लड्डू बांट रहे हैं तो ये मेरे पचास साल के इस उम्र में और छब्बीस साल के कैरियर में बड़ा अभूतपूर्व मसला है कि डाउन लाइन के लोग अपलाइन की आईडी ब्लॉक होने से बहुत खुश हैं। ऐसा इसलिए है कि अपलाइन के लोग, लोगों को वहाँ से ना तो कोई सुविधा मिल रहा था, ना संरक्षण मिल रहा था, बल्कि उनका शोषण हो रहा था। और हर व्यक्ति जो धीरे धीरे काम करता है, प्रैक्टिस करता है, अंग्रेजी में कहावत है, practice make a man perfect. जब कोई आदमी रेगुलर कोई काम करता है तो उसमें निपुण हो जाता है। ये लोग धीरे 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 काम कर रहे थे, आज इन्होंने अपने अप्लायंस को भी ओवरटेक कर दिया है। अप्लायंस एक जगह है, वो अपना कैरियर कहीं अलग दांव पे लगा रहे हैं, लेकिन इस कम्युनिटी के लोग धीरे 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 आगे बढ़ के आज फाउंडर बोर्ड में ना कि घुस गए हैं, बल्कि एक बहुत बड़ी आमदनी का हिस्सा बने। क्वाइंस को भी स्टैक कर रहे हैं और क्वाइंस में भी बहुत बेहतर काम कर रहे हैं। एक, एक बार एक पहलवान एक दंगल में गया और उसने लोगों के बीच में एक नींबू काट के निचोड़ा। अब चूंकि पहलवान था तो उसने नींबू जब निचोड़ा तो बहुत ठीक से निचोड़ा, उसमें कुछ भी शेष नहीं बचा। और उसने चैलेंज किया कि ये जो निचोड़ा हुआ नींबू है, अगर इसमें से कोई एक बूंद भी रस निकाल दे तो मैं उसे एक लाख रुपया इनाम दूंगा। पूरे भीड़ में सन्नाटा छा गया, क्योंकि वहां तो कोई ऑप्शन बचा नहीं था। एक मरियल सा आदमी उस भीड़ से उठ के खड़ा हुआ और वो आया, स्टेज पे चढ़ा और उसने उस नींबू को उठाया और निचोड़ा तो तीन चार बूंद नींबू का रस निकला। सभी लोग हतप्रभ रह गए। पहलवान तो घबरा उठा कि ये मरियल सा आदमी और हम इतने बड़े बॉडी बिल्डर, हमारे निचोड़ने के बाद इसमें चार बूंद नींबू का रस कैसे निकल आया। तो उसने पूछा कि सर आप क्या करते हैं? तो उसने कहा कि मैं लखनऊ से कानपुर वाली बस में चने बेचता हूं। हमारा कहने का मतलब यह है कि अगर आप लगातार प्रैक्टिस करते हैं तो आपकी हैसियत चाहे जो हो, आप निश्चित ही बड़े बड़ों को मात देंगे। और हमारे जो लीडर्स गए हैं, पहली बार देश के इतिहास में ऐसा है कि उनकी डाउन लाइन के लोग ना कि खुश हो रहे हैं, प्रसाद बांट रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, एक दूसरे को बधाइयां दे रहे हैं, बल्कि निरंतर अपने क्षमता से, लोगों के सलाह से, लोगों के आशीर्वाद और सुझाव से आगे बढ़ रहे हैं। क्रिप्टो सेक्टर्स में हमने पंद्रह दिन में जो इक्यासी करोड़ सतहत्तर लाख का लगभग कॉइन सेल किया है, उसमें कंपनी में मुश्किल से सोलह सत्रह करोड़ की ही हिस्सेदारी है, शेष हिस्सेदारी बाहर से है। और हमें, हमने कल स्कीम्स भी लॉन्च की है। हम चाहेंगे कि सभी लोग, या आखिरी अवसर है तो कोर कमेटी में जो भी लोग आना चाहें, क्योंकि कोर कमेटी में इस बार आपको ऑल पूल टॉपअप नहीं करना है, केवल सीधे कोर कमेटी में आएंगे और वो एक कई सुविधाएं जो कंपनी कोर मेंबर को देने जा रही है वो आपको भी देगी। और आपको कराने वाले को जो फायदा पहले से मिलता है वो मिलेगा, लेकिन उसको बीस, पचास और सौ कॉइन एडिशनल मिलेंगे।
तो ये एक बड़ी उपलब्धि है आपके लिए। बाकी जो क्रिप्टो सेक्टर्स में छह पैकेज दिए गए हैं, हो सकता है कि चूँकि हमें एक लिमिटेड कॉइन ही बावन लाख कॉइन थे, जिसमें लगभग काफ़ी हद तक कॉइन हमने निपटा दिए हैं फोर्टी फाइव परसेंट। तो जो बचे हैं, हो सकता है कि सभी के टारगेट तक वो पूरे ना हो पाए। जहाँ तक भी पहुंचेगा, वो हम चाहेंगे मैक्सिमम कंपनी कम्युनिटी के लोग ही उसको लें, क्योंकि कंपनी कम्युनिटी का कोई आदमी अगर रिच बनेगा तो उसको कंपनी को फ़ायदा मिलेगा। देश के अन्य कोनों से लोग रिच बनेंगे तो उसका हमको फ़ायदा नहीं मिलेगा। वो सिर्फ़ ये माना जाएगा कि SENJE POWERS के दम पे इतने लोग करोड़पति बने। तो इस इस पार्टिसिपेट में, इस प्रतियोगिता में आप लोग हिस्सा ज़रूर लें। और काफ़ी गौरव की बात है कि SENJE POWERS पूरे देश में ऐतिहासिक मोर्चे पर तहलका मचा रही है। बहुत ज़िम्मेदारी से, ईमानदारी से, निष्ठा से हमारे सभी लीडर्स काम कर रहे हैं। और वो दिन दूर नहीं जब आपके देखे हुए बीसों साल पुराने सपने छह महीने में, चार महीने में पूरे होते दिखाई देंगे। हम क्रिप्टो में आईडी लगा के और अपग्रेशन करके होल्डिंग और विड्रॉल करके पैसा कमाते थे। यहाँ हम स्टैकिंग, होल्डिंग करके, ट्रेडिंग करके बड़ा पैसा बनाएँगे। तो हमारे पास बहुत सारे विकल्प हैं, कंपनी के पास भी बहुत सारे विकल्प हैं। वो अपनी ब्लॉकचेन पे लोगों को कॉइन लॉन्च करा के, अपने एक्सचेंज पे लोगों को लिस्ट करके, अपने कॉइन मार्केट कैप पे लोगों को लाके, बहुत सारे माध्यम कंपनी के पास ऐसे हो गए हैं कि कंपनी अरबों खरबों का कारोबार करेगी। और ये जो हमारे सभी सम्मानित लीडर से कहते हैं कि बाइनेंस की सीईओ से आशीष सिसोदिया की तुलना, आशीष सिसोदिया की कंपनी में सिर्फ़ वही हैसियत है जो हर नेटवर्कर की है। हम तो आम जनमानस के बीच में जाकर काम करने वाले व्यक्ति हैं। आप सबकी समस्या सुन के उसका निराकरण करने वाले व्यक्ति हैं कि अगर हम ज़िंदगी में किसी भी लायक बने तो वो आप अपने आप को मानिएगा, हमें ना मानिएगा। ये आप सबके <clears throat> अभूतपूर्व मेहनत का नतीजा है, अभूतपूर्व परिश्रम का नतीजा है, जो SENJE POWERS लगातार डेढ़ साल से 12 जून से अब तक अनवरत मार्केट में अपना स्थान बनाए हुए है और पूरे देश में आज की डेट में सिर्फ़ और सिर्फ़ यही एक कंपनी है जिसने एक साल के अंदर ना कि अपना कॉइन लॉन्च किया। मैं टोकन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कॉइन की बात कर रहा हूँ, बल्कि इकोसिस्टम से जुड़े हुए वो चौदह चीजें नई लॉन्च की। अभी पब्लिक को आठ नौ चीजें ही बताई गई हैं, वो चौदह नई चीजें लॉन्च की जो सिस्टम्स बाइनेंस के पास भी नहीं है। वो सारी व्यवस्थाएँ हमारी कंपनी लेके आई है। धीरे धीरे आप समझेंगे, एक साथ सारे कोर्स नहीं कराए जाते हैं, लेकिन दो महीना तीन महीने बाद आपके ये समझ में आएगा कि जो भी लोग कह रहे थे कि हमारा एमडी बाइनेंस के मालिक के पैरेलल या एबव होगा, वो आपको साकार होता दिखाई देगा। तो आप सभी लोग इस विश्वास के साथ कंपनी में बने रहें। ट्रस्ट बहुत बड़ी चीज है, बनने में बहुत समय लगता है, बिगड़ने में पल सेकंड लगता है। किसी के कहने में, किसी के बहकावे में, किसी के मोटिवेशन में, किसी के राजनीति में अपने करियर को कभी भी दांव से मत लगाइएगा।
हम लोग कोई मैजिकल मैन नहीं है, हमें भी समय चाहिए। आप साल, दो साल, तीन साल हमारे साथ ज़िम्मेदारी से, ईमानदारी से जुड़े। SENJE POWERS जो कमिटमेंट्स करेगी उसको हर हाल में पूरा करेगी। समय आगे पीछे हो सकता है, परिवार बड़ा है, जिम्मेदारियाँ बड़ी हैं, लेकिन जो कमिटमेंट्स होगा वो पूरा ज़रूर होगा। इसको लेके आप पूरी तरह से आश्वस्त रहे और आप सभी लोग SENJE POWERS में पूरी निष्ठा, ज़िम्मेदारी से बिना किसी भेदभाव के कार्य करते रहें। कहीं कोई दिक्कत असुविधा है तो हमें व्हाट्सअप करके ज़रूर बताएँ। और आज के क्रम में हम नेपाल से माननीय अजीत कुमार गुप्ता जी हमारे सेंट्रल कोर कमेटी के सदस्य हैं और हम चाहेंगे अगर वो यहाँ उपस्थित हों तो उनको इनवाइट भी किया जाए। उनको कंपनी की ओर से फाउंडर बोर्ड में डायरेक्टर मनोनीत किया जाता है। माननीय अजीत कुमार गुप्ता जी कंपनी में फाउंडर डायरेक्टर होंगे और फाउंडर डायरेक्टर की हैसियत से उन्हें कंपनी कार फंड से भी नवाज नवाजा जाना आवश्यक है। तो हमारी तरफ़ से उन्हें फाउंडर डायरेक्टर मनोनीत होने और कार फंड प्राप्त करने के लिए बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अगर अजीत कुमार गुप्ता जी हैं तो कृपया उन्हें अनम्यूट कराएँ।